मॉडर्न हिस्ट्री में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। हमने एक्सट्रीमिज़म के बारे में कल पढ़ा था और उसमें हमने पार्टीशन ऑफ बंगाल का जिक्र किया था, जिसमें हमने आपको ये सभी point efficiency of administration, policy of divide and rule to foster communal division और रिड्यूसिंग बंगालीज टू माइनॉरिटी, ये अच्छे से पढ़ा दिया था। हम मल्टीपल बुक से चैप्टर कवर करते हैं तो कंटेंट इसलिए काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव होता है। एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। आज हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि जब एक बार पार्टीशन कर दिया गया था बंगाल का, प्रतिक्रिया में क्या आया, रिस्पॉन्स में क्या निकल कर के आया। देखिए, बहुत बड़ा चंक हिस्ट्री का हम टारगेट कर रहे हैं इस समय। ये एक तरह से पूरा का पूरा फेज़ है बिफोर गांधीयन एरा का। इसमें तीन से चार लेक्चर्स अगर आ रहे हैं, रिक्वायर्ड है। अगर ग्राउंड नहीं बनेगा तो आगे की हिस्ट्री नहीं समझ पाओगे, क्वेश्चंस क्लियर नहीं होंगे। तो that's why it is required. Okay, अब इसमें सबसे पहला पॉइंट आता है <clears throat> द स्वदेशी एंड बॉयकॉट। ये है प्रोटेस्ट की शुरुआत। क्या होता है इसमें पर्टिकुलरली? देखिए, ट्वेंटियथ ऑफ जुलाई 1905 को लॉर्ड कर्जन के द्वारा ये नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया पब्लिक में कि बंगाल का विभाजन हो चुका। जैसे ही उन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी किया, next month seventh of August 1905 को ही कलकत्ता के टाउन हॉल में मीटिंग हुई Indian National Congress के मेंबर्स की। कांग्रेस के जितने भी डिफरेंट रीजनल विंग्स के नेता थे वो सभी इसे अटेंड करने आए। एजुकेटेड मिडिल क्लास के द्वारा ऑर्गेनाइज्ड एक मीटिंग थी। अब इसी मीटिंग के दौरान क्या हुआ, ध्यान से समझिए। उस समय ये डिसाइड किया गया कि अंग्रेज़ों की ये जो पॉलिसी है बंगाल को डिवाइड करने की, इसके अगेंस्ट हम पिटीशंस, प्रेयर्स, डेमोन्स्ट्रेशंस और प्लीज़ लगाएंगे। यानी कि आपको अक्सर क्वेश्चन आता है कि स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत किस विंग ने की है? Answer is moderate wing. Swadeshi movement का स्टार्टिंग कंट्रोल मॉडरेट विंग के हाथ में था, जो बाद में जाकर के कैप्चर हो जाएगा एक्सट्रीमिस्टों के द्वारा। लेकिन कभी कंफ्यूज नहीं होना कि इसकी शुरुआत ही एक्सट्रीमिस्ट ने की है, नहीं। एक्सट्रीमिस्ट एंड मॉडरेट्स दोनों एक पॉइंट पे कन्वर्ज थे, इस पॉइंट पे वो सहमत थे और शुरुआत मॉडरेट्स के द्वारा की गई। लेकिन ये शुरुआत असल में होगी कब? सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर 1905 को एक्चुअल में एग्जिस्टेंस में आया बंगाल का पार्टीशन। और उस दिन सुबह भोर से ही लोगों ने इकट्ठे होकर के गंगा जी में डुबकी लेनी शुरू की। बंगाल में गंगा जी में डुबकी लेने का उद्देश्य क्या था? लोगों ने संकल्प लिया कि हम सब किसी एक ऑब्जेक्टिव की ओर बढ़ेंगे, किसी एक गंतव्य की दिशा में बढ़ेंगे, और वो होगा गंगा जी में डुबकी लेना, गंगा जी में जाकर के स्नान करना।
इसको हम प्रमुख रख के इस दिशा में सब बढ़ेंगे, ये एकता को जोड़ेगा। तो हमारी एकता का प्रमाण यहीं से दिखेगा कि हम एक उद्देश्य के प्रति सभी आगे बढ़ रहे हैं। गंगा जी में डुबकी लेना मैंने शुद्धता को प्राप्त करना कि हम किसी तरह की कमज़ोरी, किसी तरह की भी पिछड़ेपन से, किसी तरह भी आपसी बैर, वैमनस्य की भावनाओं से मुक्त होंगे जब हम गंगा जी में स्नान करेंगे, पाप मुक्त होंगे। इन सारी सोच के साथ गंगा जी में डुबकी लेने का प्रोग्राम शुरू हुआ। लोग गलियों से गुजरते रहे और परेड करते हुए मुंह पर उनके सॉन्ग रहा Vande Mataram. Vande Mataram anti partition movement का मेन सॉन्ग बना, जो बाद में जाकर के भारत की तकरीबन सभी नेशनल मूवमेंट का थीम सॉन्ग बन गया था। इसी समय में रविंद्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बांग्ला लिखा था, जो बाद में जाकर के 1971 में जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ, जब बांग्लादेश बना, तो उसका नेशनल एंथम बना। तो आमार सोनार बांग्ला ये 1905 में स्वदेशी मूवमेंट के लिए ही लिखा गया था, जो बाद में बांग्लादेश का नेशनल एंथम हुआ और रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। अब अल्टीमेट एस्पेक्ट ये आता है कि लोगों ने जब ये प्रक्रिया करनी शुरू की, सारा दिन बीत रहा है, दोपहर का समय आया जब उसी टाउन हॉल में आनंद मोहन बोस जैसे वेटरन लीडर्स ने सभा को एड्रेस किया और लगभग पचास हज़ार लोगों का इकट्ठा था उस समय, और इसे नाम नेशनल कॉन्फ्रेंस दिया गया। ये उसी ग्राउंड, उसी तरह से तैयार की गई नेशनल कॉन्फ्रेंस थी जैसा कभी फ्रेंच रेवोल्यूशन की नेशनल कॉन्फ्रेंस बनी थी। तो कुल मिलाकर के ये सारी प्रक्रियाएं चलती रही, लेकिन अब इसमें हुआ क्या, इसमें सिस्टम क्या हुआ? कांग्रेस ने ये देखा कि सरकार ध्यान नहीं दे रही है हमारी प्रक्रियाओं पर। प्रक्रिया क्या है कि हम डेमोन्स्ट्रेशंस कर रहे हैं, हम खिलाफत कर रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए, हमारे प्रोटेस्ट, हमने प्रेयर्स यहाँ के गवर्नर जनरल को भी लिखी, हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर को भी लिखी, हमने बंगाल के सेक्रेटरी को भी लिखी, हमने prayers secretary for the state of India H H Risley को भी लिखी, हमने ब्रिटिश पार्लियामेंट को लिखी, क्राउन को लिखी, लेकिन हमारी बात की कोई सुनवाई नहीं है। इस प्रोग्राम को हमें अदर मोड ऑफ प्रोटेस्ट में एक्सटेंड करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। अंग्रेज़ों को ये कैलकुलेशन तो था ही कि अगर हम विभाजन करते हैं तो मैंने कल बता ही दिया था इसके बारे में कि ज़मींदारों को परेशानी हो जाएगी, वो लॉयर्स को परेशानी हो जाएगी, ट्रेडर एंड कमर्शियल सेक्शन को परेशानी हो जाएगी, लेकिन अल्टीमेटली होगा क्या, प्रेयर्स होंगी, पिटिशंस होंगी, तो वो हम मैनेज कर लेंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल। लेकिन वो मिसकैलकुलेशन कर गए और ये परिस्थितियाँ उससे कहीं आगे बढ़ गईं। वो कैसे आगे बढ़ी और वो क्या हुआ, उसे समझना ज़रूरी है। देखिए, कुछ नाम आपसे पूछे जाते हैं, वो नाम बताने ज़रूरी होते हैं। कृष्ण कुमार मित्र जो हैं, के के मित्रा, उनका एक जर्नल छपा करता था संजीवनी।
संजीवनी में इन्होंने स्वदेशी का बॉयकॉट का आवाहन दिया। तो संजीवनी ने स्वदेशी और बायकॉट के कंसेप्ट के बारे में लोगों को अवगत कराया इस particular anti British movement, anti Bengal partition movement के लिए। आई बात समझ में? ये क्वेश्चन आता है, संजीवनी किसका था? कृष्ण कुमार मित्रा का। किसने सुझाया स्वदेशी बायकॉट का ये आइडिया? संजीवनी ने। ओके, ये हुआ कब? लेकिन ये तो 3 जुलाई 1905 में लग, छपे लेख में हुआ। लेकिन हमने ये कहा अभी कि 20 जुलाई 1905 को कर्जन ने ये नोटिफिकेशन जारी किया कि बंगाल विभाजन है। ध्यान से समझिए कि 1903 में ही कर्जन ने माइन्यूट इशू कर दिया था। बंगाल के पार्टीशन का माइन्यूट 1903 में इशू कर दिया गया था। फाइनल डिस्पैच उसने 2 फरवरी 1905 को भेजा होम सेक्रेटरी को, और वहाँ से जब रिप्लाई बैक आया तो माहौल तो कांग्रेस में पहले से ही था कि गवर्नमेंट बंगाल को विभाजित करने जा रही है। इसी के तोड़ के तौर पर 3 जुलाई को कृष्ण कुमार मित्र ने संजीवनी में ये लिखा था। आई बात समझ में? इसके अलावा क्या हुआ पर्टिकुलरली इस सेक्शन में? कृष्ण कुमार मित्र के अलावा रविंद्रनाथ टैगोर, रमेंद्र सुंदर त्रिवेदी, इन दोनों ने दो और प्रक्रिया सुझाई। एक प्रक्रिया थी रक्षाबंधन की और एक प्रक्रिया थी आरंधन की। देखिए बंगाली भाषा में जब खाना जो होता है, खाना बना लिया, खाना पका लिया, तो पूछते हैं रन्ना कौर वो, मतलब रन्ना माने खाना। तो प्रक्रिया चलाई गई आरंधन। आरंधन माने कि कोई भी चूल्हा नहीं जलाएगा, कोई खाना नहीं पकाएगा जब तक हमारी मांगों को माना नहीं जाएगा। एक तरह का भूख हड़ताल की जाएगी। ये एक आइडिया दिया उन्होंने। दूसरा रक्षाबंधन का आइडिया दिया और वो यूनिक था, जिसमें हिंदू मुस्लिम, मुस्लिम हिंदू को राखियाँ बांधेंगे और ये परसेप्शन प्रोजेक्ट किया जाएगा सरकार के सामने में कि हम बंगाल के दो पुत्र हैं, दो आधे आधे बेटे हैं, मतलब बंगाल हमसे बनता है। एक भुजा मुस्लिम है तो एक भुजा उसकी हिंदू है, दो बाहें हैं और हम सब यूनाइटेड हैं। तो इस तरह की प्रक्रियाएँ इन्होंने रखी। लेकिन अल्टीमेट एस्पेक्ट ये है कि ये डिसाइड किया गया कि इसे अब एंटी पार्टीशन प्रोटेस्ट को स्वदेशी तक लेकर के जाइए, बायकॉट तक लेकर के जाइए। तो स्वदेशी और बायकॉट का नारा यहाँ पर, सिस्टम यहाँ पर आ गया। ये क्या था सिस्टम, इसको अंडरस्टैंड करते हैं। स्वदेशी मतलब देश में निर्मित, आई बात समझ में? खुद से निर्मित, स्वनिर्मित, स्वदेशी। तो स्वदेशी जो अपने ही भारत में बना हो, जो अपने लोगों के द्वारा बना हो। पहला तो भारत में बना हो, दूसरा अपने लोगों के द्वारा बना हो, देसी हो। आई बात समझ में? इसका मतलब यह है कि आप किसी भी विदेशी वस्तु का इस्तेमाल नहीं करेंगे।
यानी कि ये चीज़ें कमोडिटीज़ तक सीमित हैं। आप सभी उस तरह की वस्तुओं को ना कहेंगे जो वस्तुएँ विदेश से बन कर के आई हैं या भारत में विदेशियों ने बनाई हैं। आप उसके काउंटर में हर वह वस्तु का इस्तेमाल करेंगे जो भारत में बनी है और भारतीयों ने बनाई है। इससे इनको लगता था कि एक स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक प्रेशर क्रिएट होगा ब्रिटिशर्स के ऊपर, और कुछ लोग स्वदेशी मूवमेंट को इकोनॉमिक मूवमेंट के तौर पर भी जानते हैं। तो उनको लगता था कि एक स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक प्रेशर क्रिएट होगा ब्रिटिशर्स के ऊपर, क्योंकि उनका बेसिस इंडिया में रूल करने का इकोनॉमी ही है। वो कॉलोनाइजेशन के पर्पज़ से इंडिया आए और वो अर्थव्यवस्था के आधार पर ही शासन यहाँ पर कर रहे हैं। अगर वह हिला दी जाएगी तो वह कमज़ोर होंगे, मांगे सुनेंगे। और इसकी दूसरा एस्पेक्ट है बायकॉट, कि ब्रिटिश प्रोडक्ट को बायकॉट करो। तो सड़कों पर विदेशी कपड़े जलाए गए। अब इसमें होना क्या है, लोगों को मना किया जा रहा है कि आप विदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये तो लोगों के एंड पे हुआ, लेकिन विदेशी वस्तुएँ बिके भी ना, इसके लिए दुकानों के बाहर धरना प्रदर्शन, हड़ताल की जा रही है। इसे कहते हैं पिकेटिंग ऑफ द शॉप्स. तो शॉप्स के बाहर पिकेट किया गया, सामान ना बिक सकता है और ना आप लीजिए, और विदेशी वस्तुओं को जला करके सिंबलाइज किया ये चीज़ कि हम आपके विरुद्ध हैं, हम नहीं इसे पहनना चाहते। इस मूवमेंट को दो चार सिंबल्स के साथ इस्तेमाल किया गया। पहला सिंबल स्वदेशी और बायकॉट है। दूसरा सिंबल बनाया चरखे को। चरखा बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कैसे है ध्यान से समझिए। देखिए चरखा क्या है? Charkha is a symbol of self reliance. मतलब आप यह संदेश देना चाहते हैं कि आप विदेशी लंकाशायर और मैनचेस्टर की फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज़ में बने हुए मशीनी सामान पर निर्भर ना करें, आप अपने भारतीय विरासत पर ध्यान दें, आप अपनी इंडिपेंडेंस के बारे में सोचें। अगर आप चरखे की ओर वापस आते हैं तो आप उस मशीन युग में बनी हुई वस्तुएँ और उस मशीन युग से उत्पन्न पैसों की शक्ति पर आधारित वह विदेशी शासन, इन दोनों से मुक्त हो जाएँगे। लेकिन आपको अपनी विरासत, अपनी हेरिटेज की ओर आना होगा, आपको चरखे की ओर आना होगा। यह चरखा हैंडीक्राफ्ट को रिप्रेजेंट करता था और यह हैंडीक्राफ्ट है जो ग्रामीण औरतों और ग्रामीण पुरुषों को स्वायत्तता प्रदान करती थी, इंडिपेंडेंस प्रदान करती थी, क्योंकि चरखे पर आधारित हमारी कॉटेज इंडस्ट्री थी और कॉटेज इंडस्ट्री के दम पर ही हमारे खेत, हमारे किसान आज़ाद थे, इंडिपेंडेंट थे, जब तक उनकी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री चल रही थी। यह चरखा मशीन को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें यह दिखाया जा रहा है कि हम मशीन युग में यकीन रखते हैं, लेकिन उद्देश्य यह है कि मशीन वह जो मनुष्य के कार्य करने की क्षमता को बढ़ाए, वह मशीन नहीं जो मनुष्य को रिप्लेस कर दे।
मशीन वो जो ह्यूमन को कैपेबल करे ज़्यादा काम करने के, ज़्यादा एफिशिएंट बनाए, ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाए, वो मशीन नहीं जो ह्यूमन को रिप्लेस कर दे। यही गांधी जी की बाद में आइडियोलॉजी भी थी। तो चरखा आत्मसम्मान की बात है, चरखा आत्मविश्वास की बात है, चर, चरखा आत्मनिर्भरता है, self reliance, self respect, self confidence. Charkha एक ओपोनेंट फोर्स के तौर पर है, the machine based Lancashire Manchester industry. Charkha regeneration of the calibre, regeneration of the soul, regeneration of the potential of the village society, जिसके दम पर भारत इतने लंबे समय तक सोने की चिड़िया बना रहा, जिसके बेसिस पर हमारे गाँव पूरी तरह से फ्लरिश कर रहे थे और उनके बेसिस पर भारत में मुगलों जैसे किंगडम फ्लरिश हुए जिस समय में अंग्रेज आए हैं। वह क्यों हो पाया? क्योंकि हमारा हैंडीक्राफ्ट जिसकी पूरे वर्ल्ड में मांग थी, चरखा, जिसने लोगों को आत्मनिर्भर बनाया था। इसलिए चरखे को एक बड़े सिंबल के तौर पर यही कारण है कि चरखा चरखा आगे जा कर के बड़े स्तर पर भारतीय झंडे पर भी दिखाया जाता था और गांधी जी ने चरखे को सिंबॉलिकली बहुत बड़े स्तर पर यूज़ किया है। Charkha was the symbol for the liberty of the women, कि वुमेन बॉन्डेजेस से मुक्त होगी, वुमेन डिपेंडेंस की कंडीशन से बाहर आएगी, इंडिपेंडेंस में आएगी, क्योंकि चरखा उसे आत्मनिर्भर बनाता है, उसे स्वरोजगारी बनाता है, उसे सेल्फ एम्प्लॉयड करता है। ये सारी बातें चरखे से जुड़ी थी। मित्र मेले लगाए गए, मेले लगाने भी ज़रूरी थे, क्योंकि देखिए आप एक तरफ हैंडीक्राफ्ट को प्रमोट कर रहे हैं, इंडियन प्रोडक्ट स्वदेशी को प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन कोई भी चीज़ पेट्रियोटिज्म की फीलिंग से, नेशनलिज्म की फीलिंग से एक पॉइंट से ज़्यादा नहीं चल सकती। आप अगर कोई आर्टिकल बना रहे हैं तो उसमें लेबर है, गुड्स लगी हैं, सर्विसेज लगी हैं, इनपुट लगे हैं इकोनॉमी के, आपको उसकी इकोनॉमिक वैल्यू मिल देनी ही पड़ेगी, तभी वो लॉन्ग टर्म में सर्वाइव और सस्टेन कर पाएगी, तभी वो किसी को एक पेरेनियल चैलेंज दे सकती है। अदरवाइज तो वो फिर बीट हो जाएगी। जब पैट्रियोटिज्म और नेशनलिज्म के दम पर अकेले अकेले अगर चलेगी तो बीट हो जाएगी। ऐसे में मेले लगाए गए जिसमें लोगों को अवगत कराया गया भारतीय वस्तुओं से। इंडियन प्रोडक्ट्स वहाँ पर प्रमोट किए जाते थे, इंडियन प्रोडक्ट वहाँ से सेल किए जाते थे, तो इन्हें ट्रेड फेयर्स भी कहते हैं, मित्र मेला के तौर पर भी ये जाने जाते हैं, जहाँ पर भारतीय निर्मित वस्तुओं को बेचा जाने का काम किया करता था, उनका उनके वो लगाए जाते, एग्जीबिशंस लगाए जाते थे। तो मतलब ये प्रोटेस्ट काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड था, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऐसे में इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को मोटिवेट किया गया कि आप, आप आगे आइए और अपनी इंडस्ट्रीज़ लगाइए, और लगी भी। जैसे बंगाल पॉटरीज़ की स्थापना हुई, जैसे बंगाल केमिकल वर्क पीसी रे की बंगाल केमिकल वर्क्स लगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे धनलक्ष्मी कॉटन मिल लगी, ये बंग सॉरी बंग लक्ष्मी कॉटन मिल लगी, जैसे मोहिनी मिल लगी, जैसे बहुत सारी सोप फैक्ट्रीज़, मैच फैक्ट्रीज़, माचिसें बनाने वाली फैक्ट्रीज़, बहुत सारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़, इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स प्रोडक्शन के आपने लगाए। साबुन बनाए, माचिसें बनाई आपने, डिफरेंट डिफरेंट जो रिक्वायरमेंट्स अब तक अंग्रेज़ों की कंपनी से पूरी हो रही थी वो आपने पूरी की।
लेकिन ये नहीं चल सकते थे अगर इन्हें बैंकिंग और इंश्योरेंस सर्विसेज नहीं दी जाती। तो स्वदेशी बैंक भी आए, स्वदेशी बीमा कंपनियाँ आई, इंश्योरेंस कंपनीज आई, और आज भारत के जितने बैंक आपको नज़र आते हैं, जो हमारे देसी बैंक हैं, ये ऑलमोस्ट इनकी बिगनिंग लगभग इसी फेज़ की मानी जाती है। जितने भी पुराने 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 बैंक हैं इसी समय में शुरू हुए हैं। तो स्वदेशी बैंक, स्वदेशी बीमा कंपनियाँ, इन सभी चीज़ों का निर्माण यहाँ पर हुआ। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। साइंस के क्षेत्र में मैंने कल भी बताया था, जगदीश चंद्र बोस ने काम किया, प्रफुल्ल चंद्र रॉय ने काम किया, उन्होंने साइंस के क्षेत्र में काफ़ी काम किया। ओके, तो इस तरह से ये चीज़ों को सिंबलाइज करके कोशिश की गई कि किस तरह से बढ़ावा दिया जाए भारतीय उद्योग धंधों को, भारतीय कारोबार को, भारतीय कामकाज को, ताकि अंग्रेज़ों की कमर तोड़ी जा सके। जब वो झुकेंगे, कमज़ोर होंगे, तो हमारी मांगों को भी मानेंगे। तो ये पहले के कंपैरेटिवली मॉडरेट्स के कदमों से एक कदम आगे बढ़ कर के लिया गया कदम था, जिसमें आप स्वदेशी की तरफ आए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या स्वदेशी का आइडिया पहली बार इस्तेमाल हुआ है? स्वदेशी के कुल पाँच चरण माने जाते हैं। अगर पूरे इंडियन हिस्ट्री की आप मुझसे बात पूछें तो स्वदेशी के कुल फाइव स्टेप, फाइव फेजेस माने जाते हैं। पहला फेज़ जो स्वदेशी का रहा है वो 1850 से लेकर के ऑलमोस्ट 1905 तक चला है, और वो फेज़ आपको अच्छे से पता है। सबसे पहले स्वदेशी का जिक्र करने वाले कौन हैं? 1871, 1872 के अराउंड नामधारी मूवमेंट के नेता राम सिंह कूका। राम सिंह कूका ने नामधारी मूवमेंट के दौरान स्वदेशी को प्रमोट किया था। उन्होंने कहा था कि नामधारी किसी तरह के विदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करेंगे। यह राम सिंह कूका ही थे जिन्होंने कहा था कि नामधारी किसी तरह की विदेशी स्कूल, कॉलेजेस, एजुकेशन सिस्टम का यूज़ नहीं करेंगे। नामधारी किसी भी तरह के एडजुडिकेटिंग एडजुडिकेटिंग बॉडी यानी कि कोर्ट्स जो हैं उनकी सहायता नहीं लेंगे। वो अपने आर्बिट्रेरी मैकेनिज्म जो कमेटियाँ बनेंगी आप आपस में मिलकर के मसलों का हल करेंगे और उसी के तहत वो आगे बढ़ेंगे। तो इस तरह से नामधारी मूवमेंट के राम सिंह कूका इस चीज़ के लिए जाने गए हैं कि उन्होंने इस चीज़ का प्रचार प्रसार किया था उस समय में ही। बाद में जाकर के इस दौर में 1905 से 1917 के बीच में आपको स्वदेशी का ये दौर दिखा एंटी पार्टीशन के तौर पर। 1917 से 1950 तक ये तीसरा दौर आपको दिखा गांधी जी के एरा में। 1950 से उन्नीस सौ इक्यानवे, 1991 के बीच में आपने देखा एक और तरह का स्वदेशी, जब लाइसेंस और परमिट राज लेकर के आई भारत सरकार, जब विदेशी कंपनियों की भारत के बहुत सारे सेक्टर्स में एंट्री नहीं थी, तो वो भी एक दौर था। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर के अब तक का एक और स्वदेशी दौर चल रहा है, जिसमें सरकारें अक्सर कोशिश करती रहती हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के दौर में अपने लोगों को ये कहें कि स्वदेशी बनाएं, स्वदेशी खाएं। पतंजलि की ऐड आपने अक्सर सुनी भी होगी, वो देखा भी होगा। इस तरह से पांच चरण कुल मिलाकर के फाइव फेजेस इसके देखे जाते हैं, जिसमें से हम सेकंड फेज़ की बात कर रहे हैं जो कि स्वदेशी मूवमेंट वाला फेज़ है, that is the movement of anti partition. Okay, अब इसमें कुछ और चीज़ें निकल करके आती हैं कि क्या-क्या इसमें और हुआ इस मूवमेंट के दौरान। तो चलिए कुछ बातें कल्चरल डेवलपमेंट के तौर पर करते हैं कि कल्चरल डेवलपमेंट कैसा हुआ। अब एक बात आप ध्यान में रखिएगा, वो क्या है? अच्छा, स्वदेशी का एक लाभ, मैंने किताब इसलिए उठाई थी, स्वदेशी का मैं लाभ बताना चाहता था। आप कहेंगे कि स्वदेशी कितना अपनाया गया, स्वदेशी कितना अपनाया गया है इसके विषय में सुरेंद्रनाथ बनर्जी कुछ कहते हैं, वो मैं अभी आपको पढ़ करके बताऊंगा। वो ये कह रहे हैं कि पंडितों ने उन जगहों पर पूजा करनी बंद कर दी जहाँ पर भगवान को भोग लगाने के लिए वह वस्तुएं इस्तेमाल हो रही हैं जो विदेश से बनी हैं या विदेशियों के द्वारा आई हैं, बनाई हैं। शादियों में वह तोहफे एक्सचेंज होने बंद हो चुके थे जो तोहफे भारत में भी बनाए जा सकते हैं, जिनका अल्टरनेटिव अवेलेबल है और ज़रूरी नहीं है कि विदेशी ही लेना है। लोगों ने हर वो फेस्टिवल में जाना बंद कर दिया, हर वो फंक्शन में जाना बंद कर दिया जहाँ पर विदेशी नमक और विदेशी चीनी का इस्तेमाल होता था। इस तरह से foreign salt, foreign sugar, foreign article, सब चीज़ों को लोगों ने मना किया। सुरेंद्रनाथ बनर्जी का यहाँ पर मैं कोट पढ़ के बताना चाहूँगा। मैंने बताया है कि modern history is all about the quotes. जब मैं जब से एक्सट्रीमिज्म के लेक्चर दे रहा हूँ, एक बात ध्यान रखें कि जनरल स्टडीज़ में पेपर फोर होता है एथिक्स का, आपका वो पेपर हो ही नहीं सकता अगर आप हिस्ट्री को इस नज़रिए से नहीं पढ़ेंगे जैसे हम पढ़ रहे हैं। और उसमें सारे टॉपिक्स ही ऑलमोस्ट अरबिंदो घोष, विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, इन्हीं के नज़रिए से पैराग्राफ्स आते हैं और आपको वो क्वेश्चंस करने होते हैं। लेकिन जब ये पैसिव रेजिस्टेंस क्या होता है, सेल्फ रिलायंस कल मैंने पढ़ाया, सेल्फ कॉन्फिडेंस का क्या रोल होता है, जब ये सब कभी ज़िंदगी में पढ़ा ही नहीं, वहाँ पैरा क्या समझ में आएगा? Not at all. वहाँ पर जब बात होगी सेल्फ इंडिपेंडेंस, तो वहाँ पर इंडिपेंडेंस यही होगी कि लाइवलीहुड होना चाहिए, रोज़गार होना चाहिए, ऐसा नहीं होता। ओके, यहाँ पर क्या कह रहे हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी? ये कहते हैं Swadeshism, Swadeshism during the days of its potency colored the entire texture of our social and domestic life. Marriage presents that included foreign goods, the like of which could be manufactured at home, were returned. Priests would often decline to officiate at ceremonies where foreign articles were offered as oblations to the gods. Guests would refuse to participate in festivities where foreign salt or foreign sugar was used. आई बात समझ में? तो ये स्वदेशीज़्म का इतना असर था उस वक्त में। कल्चरल डेवलपमेंट के दिशा में क्या हुआ, ध्यान से समझें। अब देखिए, कुछ राष्ट्रीय स्तर के बड़े लेखक थे जिन्हें हम द नेशनल स्टैलवॉर्ट्स कहते हैं, जो उस समय में एग्जिस्ट कर रहे थे। वो कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर राष्ट्रीय स्तर के बहुत बड़े लेखक थे। अबू सैयद मोहम्मद राष्ट्रीय स्तर के बड़े लेखक थे। मुकुंद दास राष्ट्रीय स्तर के लेखक थे। भूषण दास राष्ट्रीय स्तर के लेखक थे। इन लेखकों की लेखनियों को, क्योंकि ये तो नेशनल लेवल के बहुत तगड़े कुछ संस्कृत में लिखते हैं, कुछ बंगाली में लिखते हैं, इस तरह की भाषाओं में लिखते हैं। लेकिन इन्हें ग्रास रूट लेवल तक, इनकी लेखनियों, इनके गानों को, इनकी पोइट्री को, इनकी थीम्स को ग्रास रूट लेवल तक, विलेजेस तक लेकर के जाना है तो क्या करना है? जो फोक आर्टिस्ट हैं, जो फोक कल्चर को समझने वाले, जिनको लोकल भाषा आती, लोकल लैंग्वेजेस आती हैं, उनको इंड्यूस किया गया। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इस समय का विकास था, जिनमें कुछ मुस्लिम और हिंदू राइटर्स थे। मुस्लिमों में जैसे मुफीज़ुद्दीन बयाती बहुत इंपॉर्टेंट फोक राइटर के तौर पर जाने गए हैं। भूषण दास को भी वैसे फोक राइटर के तौर पर भी जाना जाता है। जब मैंने नेशनल स्टाइलवार्ड्स की बात की थी, उसमें रजनीकांत सेन का भी इम्पोर्टेंट बहुत नाम है। तो ये जो नेशनल्स ने लिखा है, जो बड़े कार्य बड़े लेखकों ने लिखा है, उसे क्षेत्रीय स्तर तक पहुंचाने के लिए फोक आर्टिस्टों को इंड्यूस किया गया, जो कि उस नेशनल राइटिंग को क्षेत्रीय रीजनल लेवल पर कन्वर्ट कर रहे थे लोकल लैंग्वेजेस में, वर्नैकुलर लैंग्वेजेस में। इसके तहत आम लोगों तक उस टेम्परामेंट को पहुंचाने की कोशिश की गई जो टेम्परामेंट विकसित हो रहा है कहाँ पर, पूरे के पूरे नेशनल लेवल पर। नेशनल लेवल की जब मैं यहाँ बात करता हूँ तो मैं बंगाल के मेन स्ट्रीम की बात कर रहा हूँ, अर्बन लेवल की बात कर रहा हूँ। इसे बंगाल के क्षेत्रीय इलाकों तक पहुँचाने का, ले जाने का काम करने के लिए क्षेत्रीय कार्य, क्षेत्रीय आर्टिस्टों को उठाया गया और उन आर्टिस्टों को क्षेत्रीय भाषाओं में इन थॉट्स को कन्वर्ट करके लोगों तक ले जाने की बात कही गई। इसके तहत बहुत अच्छी लेखनियाँ हमारे सामने निकल करके आई, जो आज दिन तक चेरिश की जाती हैं पूरे बंगाल में। आई बात समझ में? इसी के साथ साथ जब हम कल्चरल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के विकास की बात आती है। मैंने आपको अभी बताया बंगाल केमिकल वर्क्स की स्थापना की पीसी रे ने, ये इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया था कि जगदीश चंद्र बोस ने साइंस एंड टेक्नोलॉजी की दिशा में काम किया। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की दिशा में चाहे वो केमिकल्स हैं, चाहे वो मान लीजिए कल को जा कर के अगर हम आगे और रेवोल्यूशनरी टेररिस्टों की भी बात करेंगे तो आपको देखेंगे कि वेपन्स भी बन रहे हैं, बॉम्ब्स भी बन रहे हैं। ये सारी चीज़ें नहीं हो पाती थी अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास ना होता। पेपर इंडस्ट्री लगा रहे हैं आप, सोप इंडस्ट्री लगा रहे हैं, मैच इंडस्ट्री लगा रहे हैं, माचिसें, साबुन, ये नहीं बन सकता अगर आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास नहीं करेंगे। केमिकल्स बनाने ज़रूरी हैं, कल को आप मशीन्स का भी विकास करेंगे। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का भी विकास हुआ। ये कल्चरल डेवलपमेंट में एक बहुत बड़ी then है स्वदेशी मूवमेंट की, क्योंकि लंबे समय से भारत मुग़लों के समय के बहुत, अगर मैं मुग़लों के समय के लेटर पीरियड की बात करूँ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के विकास में पिछड़ चुका था।
जिसमें अगर हम टीपू सुल्तान और महाराजा रणजीत सिंह के कुछ आविष्कारों को छोड़ दें तो इसके अलावा आपने विकास नहीं किया था। ऐसे में यूरोप बड़ी तेज़ी से साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपसे आगे बढ़ रहा था। लेकिन स्वदेशी मूवमेंट ने जब इस बात को पैदा किया कि हमारी अपनी एक अर्थव्यवस्था होनी चाहिए, हमारी अपनी एक इकॉनमी होनी चाहिए, तो इकॉनमी कभी भी खड़ी नहीं रह सकती है बिना विज्ञान और प्रौद्योगिकी के, बिना साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, क्योंकि आपको इंडस्ट्री के लिए वो सारे केमिकल्स, वो सारे इनपुट्स, वो सारी मशीन्स वो प्रोवाइड कराने पड़ेंगे। इसलिए एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास होना ज़रूरी था। तो लिटरेचर का विकास है, साइंस का विकास है, टेक्नोलॉजी का विकास है। आप कहेंगे कि लिटरेचर के विकास की आवश्यकता क्यों है? क्यों रविंद्रनाथ टैगोर का इतना बड़ा रोल है? क्यों हम रजनीकांत सेन को इतना मानते हैं? क्यों हम चिदम्बरम पिल्लई को इतना मानते हैं? क्यों हम मानते हैं इनको, ये भूषण दास को, मुकुंद दास को, मुफीजुद्दीन बयाती को, अबू सैयद मोहम्मद को क्यों मानते हैं? मैं आपको बताता हूँ क्यों मानते हैं। देखिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आप मिसाइल बना सकते हैं, त्रिशूल बना सकते हैं और किसी के हाथ में थमा सकते हैं, लेकिन उस मिसाइल का, उस त्रिशूल का क्या इस्तेमाल करना है, ये आपको आपकी वैल्यू सिखाती है, आपका कल्चर सिखाता है। और वो कल्चर, वो वैल्यू सिस्टम डेवलप होता है आर्ट से, ह्यूमैनिटीज़ से। और ह्यूमैनिटीज़ को लिटरेचर से बेहतर किसी और तरीके से लोगों में इंस्टिल नहीं किया जा सकता। जब आप अपनी ज़मीन से जुड़ते हैं, जब आप अपने फोक से जुड़ते हैं, जब आप अपने कल्चर से जुड़ते हैं, तब आपको इस्तेमाल पता लगता है इस मिसाइल का सदुपयोग करना है कि दुरुपयोग। बिना ह्यूमैनिटीज़ की टीचिंग के, बिना आर्ट्स की टीचिंग के किसी के हाथ में आपने मिसाइल पकड़ाई है, वो एक अराजक तत्व से अधिक कुछ भी नहीं है, क्योंकि वह इसका इस्तेमाल केवल विध्वंस करने के लिए करेगा। इसलिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी तब तक नकारात्मक है अगर हम उसमें मूल्य स्थापित ना करें, और मूल्य स्थापित करने का काम यही आर्टिस्टों ने किया था। ये बड़ी बात है। हथियार आपके हाथ में भी है, हथियार विरोधी के हाथ में भी है। आप हथियार रक्षण के लिए उठाते हैं, वो हथियार भक्षण के लिए उठाता है। दोनों में केवल अंतर मूल्यों का था। हथियार भी वही था, मनुष्य भी वही थे। और मूल्यों का विकास करने के लिए हमें इन क्षेत्रों की पढ़ाई करनी पड़ती है और उसमें हमें आर्टिस्टों की ज़रूरत पड़ती है, लिटरेचर की ज़रूरत पड़ती है, कल्चर को पढ़ना पड़ता है। बस इसीलिए फिर इनका योगदान बहुत बड़ा माना गया है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी था, लिटरेचर भी था, फोक भी था, ये सारी चीज़ें थी। इसमें एजुकेशन को कैसे भुलाया जा सकता है? जब आप साइंस एंड कल्चर की बात कर रहे हैं, एजुकेशन प्रमुख है। एजुकेशन की दिशा में आपको कुछ बताते हैं, समझाते हैं।
देखिए अब होने क्या लगा था। नेशनलिस्टों की ये पूरी कोशिश थी कि ये प्रोटेस्ट किसी तरह से स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी तक चला जाए। ऐसा क्यों किया जाता है? आज भी हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी एक स्टूडेंट विंग बना के रखती है, स्टूडेंट यूनियन बना के रखती है। ऐसा क्यों होता है? चलिए आपको इसका भी उदाहरण समझाते हैं। मान लीजिए कि अर्बन एजुकेटेड मिडिल क्लास की मैं बात करता हूँ और उनके द्वारा ये एंटी पार्टीशन प्रोटेस्ट चलाया गया। किस तरह की बातें हो रही हैं? Self reliance, self respect, self confidence, किस तरह की बातें हो रही हैं? Self government, independence, freedom, constitution, law and order, equality, sovereignty, integrity. इसे सबसे बेहतर यदि कोई समझता है तो वह जो शिक्षा के क्षेत्र में होता है, और शिक्षण केंद्र इन विचारों के प्रचार और प्रसार के लिए माने गए हैं। जो एजुकेशनल सेंटर्स होते हैं वो एक तो इन थॉट्स को सबसे बेस्ट वे में रिसीव भी करते हैं और इन थॉट्स की बेस्ट इंपॉर्टेंस को समझते हैं, यूटिलिटी को समझते हैं और बेस्ट वे में ही इन्हें फर्दर पेनिट्रेट कराते हैं, आगे बढ़ाते हैं। इसलिए स्टूडेंट्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन है, क्योंकि उस समय के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए किसी से को भी समझाने से बेहतर ज़्यादा आसान है स्टूडेंट को समझाना कि हम इस वक्त सेल्फ गवर्नमेंट की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि स्टूडेंट अध्ययन करता है, पढ़ाई करता है। इसलिए हर वह शख्स जो प्रोटेस्ट में ऐड होता है वह किसी न किसी कारण से एंटर होता है कि उसके अधिकार जा रहे हैं या उसे उस प्रोटेस्ट के ज़रिए अपनी कोई मांगों को पूर्ति करानी है। लेकिन छात्र जब किसी प्रोटेस्ट में जाता है वह अनुभव के लिए जाता है, वह सीखने के लिए जाता है कि इस प्रोटेस्ट से मैं एक प्रक्रिया सीखूंगा, मैं एक अनुभव लेकर के आऊँगा और भविष्य में विश्व और भारत के निर्माण में मैं इस सीखे हुए अनुभव से एक योगदान दूंगा। इसलिए कभी भी आप देखें दिल्ली में या कुछ हुआ हो या कलकत्ता में, दक्षिण यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। वह क्यों कर रहे होते हैं? उनका डायरेक्ट स्टेक कोई नहीं होता उसमें, लेकिन क्यों कि वह एक मंच है उनके लिए अनुभव लेने का कि मुद्दा क्या था और मुद्दे पर हमें किस तरह से आना है, किस तरह से रिस्पॉन्स करना है और हम इससे क्या सीख सकते हैं, क्यों नहीं ये कल को हमारे साथ भी हो सकता है। तो एक छात्र ही ऐसा होता है जो अनुभव के लिए उसमें जाता है, इसलिए उसका योगदान बहुत भिन्न होता है। वो उस प्रोटेस्ट से वह निकाल सकता है, वह सीख सकता है और वह आगे ले जा सकता है जो कोई भी वह शख्स नहीं सीख या ले जा सकता जो किसी न किसी दूसरे उद्देश्य से उसमें लगा हुआ है कि उसे कुछ प्राप्त करना है। स्टूडेंट प्रोटेस्ट में प्रोटेस्ट के लिए एंटर होता है, प्रोटेस्ट को समझने के लिए एंटर होता है, इसलिए स्टूडेंट पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। यह भी हुआ।
स्टूडेंट पार्टिसिपेशन होने लगा स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में। सरकार ने इसको दबाना चाहा क्योंकि शिक्षण केंद्र पहले ही स्वतंत्रता सेनानियों की नब्ज़ बने हुए थे और एक तरह से नेशनलिज्म की फीलिंग को जन्म दे रहे थे। यही कारण है कि इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 में ला करके जो कैलकाटा यूनिवर्सिटी है, बंगाल यूनिवर्सिटी जो है, उसमें इलेक्टेड सीनेट मेंबर्स को रिड्यूस किया गया ताकि जितनी भी ग्रांट इन एड्स की पावर है, स्कूल कॉलेजेस को अफिलिएट करने की पावर है, जो स्कॉलरशिप देने की पावर है, जो पीएचडी में एनरोलमेंट की पावर है, वो सारी की सारी इलेक्टेड मेंबर की बजाय निकाल करके दे दी जाए ऑफिशियल्स को, ताकि यहाँ पर राष्ट्रवाद ना, नेशनलिज्म के थॉट ना फैलें, ताकि ये लोग पढ़ लिख करके यूरोपियन रेवोल्यूशन ना पढ़ने लग जाएं, ये डेमोक्रेसी ना पढ़ने लग जाएं, इनको सिविल राइट्स और फंडामेंटल राइट्स का ना पता लग जाए, कहीं ये आज़ादी की ओर ना बढ़ जाएं। तो इसलिए यूनिवर्सिटीज़ पर दखल होता है। स्कूल कॉलेजेस को कि अध्ययन का केंद्र होते हैं और एक बार मनुष्य में सबसे बड़ी, विश्व में सबसे बड़ी शक्ति कब होती, पैदा कब होती? सबसे बड़ी शक्ति का संचार तब होता है जब आप किसी को शिक्षित कर देते हैं। बस इतना कर दीजिए और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं। यदि आपने किसी को शिक्षित कर दिया तो बाकी सब वो खुद ही कर लेता है, क्योंकि ये अध्ययन का केंद्र होते हैं, ये नीतियों का अध्ययन तो सबसे बेहतर करते हैं, इसलिए सरकारें और बाकी लोग इनसे डरते हैं कि यहाँ पे तो अध्ययन हो जाएगा, इनसे, इन पे तो वो नहीं चलेगा जो हम चलाना चाह रहे हैं, जो हम बताना या दिखाना चाह रहे हैं। ऐसे में सरकार लंबे समय से प्रयास कर रही थी कि शक्तियों को कर्टेल किया जाए यूनिवर्सिटी की और लोग शिक्षित ना हो पाएँ। इस बार जब लोगों की, बच्चों की पार्टिसिपेशन देखी तो और सप्रेसिव मेजर्स अपनाए। ऐसे में एक तो है secretary for the state of India, वो है एच एच रिजले। एक है secretary of the Bengal government, वो है मिस्टर कार्लायल। कार्लायल ने एक सर्कुलर इशू कर दिया 22 अक्टूबर 1905 को, 22 अक्टूबर 1905 को कार्लायल सर्कुलर आ गया। कार्लायल के सर्कुलर में यह कहा गया कि अगर कोई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का कोई छात्र इस तरह के प्रोग्राम में पाया जाता है तो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी पे कार्रवाई की जाएगी, उसका ग्रांट इन एड कर्टेल किया जा सकता है, डिग्री अवार्ड की परमिशन जो है रोकी जा सकती है, उनका अफिलिएशन कैंसिल किया जा सकता है, जो बच्चे शामिल होंगे उन्हें पनिशमेंट दिया जा सकता है, उन पर पेनल्टी के तौर पर इम्प्रिजनमेंट भी लगाया जा सकता है, तो उन्हें कैद में भी रखा जा सकता है। तो पेनल्टी है, रस्टिकेशन है, पनिशमेंट के तौर पर इम्प्रिजनमेंट है, ग्रांट इन एड कैंसिल करने की धमकी है, एफिलिएशन कैंसिल करने की धमकी है, डिग्री अवार्ड्स नहीं दिए जाएंगे इसकी धमकी है। छात्रों ने कहा कि इस स्लेवरी में अब हम जी नहीं सकते, इस दास्ता भरे माहौल में हम नहीं जी सकते। तो उन्होंने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी छोड़ने शुरू कर दिए। कुछ को निकाल दिया गया, कुछ को जेल के पीछे डाल दिया गया, कुछ ने त्याग किया। ऐसे में अब देश के इन नेताओं के सामने यह भी एक सवाल खड़ा था कि सरकारें ये प्रयास कर रही हैं स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के माध्यम से कि डी नेशनलाइजेशन, डी नेशनलिज्म किया जाए।
क्योंकि स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी नेशनलिज्म का बेस थे तो गवर्नमेंट के प्रयास थे कि इसे डी नेशनलिज्म में बदला जाए। तो वो अब ये मान रहे थे कि आज के भारत के जो नेशनल कॉज हैं, उसे अब अंग्रेज़ों के बनाए स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी सर्व नहीं करेंगे। इस नेशनल कॉज को सपोर्ट करने के लिए तो अब नेशनलिस्ट इंस्टीट्यूशंस आने ज़रूरी हैं और नेशनल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ आने ज़रूरी हैं। एकदम से निर्णय लिया गया और नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन का गठन किया गया। जैसे आज एनसीईआरटी है, National Council of Educational Research and Training, तो नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन का गठन किया गया 1905 और गुरुदास बनर्जी उसके अध्यक्ष बनाए गए। कौन है ये गुरुदास बनर्जी? ये गुरुदास बनर्जी वही हैं जो कर्जन के समय में यूनिवर्सिटी कमीशन बना था, जिस यूनिवर्सिटी कमीशन की रिकमेंडेशन को कर्जन ने Indian university Indian university act के नाम से लागू किया। उस यूनिवर्सिटी कमीशन में एकमात्र भारतीय थे और वो थे गुरुदास बनर्जी, और उन्होंने यूनिवर्सिटी कमीशन की सभी रिकमेंडेशंस की खिलाफत की थी, लेकिन फिर भी उनकी बात नहीं मानी गई थी और यूनिवर्सिटी कमीशन ने वो रिकमेंडेशन दी जो कर्जन चाहता था। तो गुरुदास बनर्जी का अच्छा अनुभव था शिक्षा के क्षेत्र में, वो बारीकी से सब जानते थे। तो गुरुदास बनर्जी को इस नेशनल काउंसिल फॉर एजुकेशन का अध्यक्ष बनाया गया और उन्हें कहा गया कि अब बताइए कि भारत भर में कैसे प्राइमरी स्कूल होंगे, कैसे सेकेंडरी स्कूल होंगे, कैसे कॉलेज यूनिवर्सिटी होंगे, क्या पाठ्यक्रम होगा, क्या सिलेबस होगा, क्या क्राइटेरिया बनाया जाएगा। आप नेशनल काउंसिल हैं एजुकेशन की। इसके तहत 15 अगस्त 1906 को बंगाल में बंगाल नेशनल कॉलेज खुला और उसके पहले प्रिंसिपल बने औरबिंदो घोष। इसी के तहत 1905 से एक क्लस्टर डेवलप होने लगा, उसका नाम था बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट, जो बाद में जाकर के जाना गया college for engineering and technology of Bengal, जिसे आप कहते हैं आज की डेट में जादवपुर यूनिवर्सिटी। जादवपुर यूनिवर्सिटी बहुत मानी हुई यूनिवर्सिटी है। पीछे लंबे समय आपने सीएए और एनआरसी को लेकर के प्रोटेस्ट देखे होंगे जादवपुर यूनिवर्सिटी में। आज उसे ईस्ट की बहुत इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी माना जाता है, उसकी शुरुआत इसी दौर में हुई है, स्वदेशी मूवमेंट के। तो आप प्रोटेस्ट को देख के समझ ही सकते हैं कि वहाँ पर आज अगर प्रोटेस्ट होते हैं तो क्यों होते हैं, क्योंकि उसका जन्म ही प्रोटेस्टों से हुआ है। तो कुल मिलाकर के इस तरह के संस्थान हमारे टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस आने शुरू हुए, हमारे प्राइमरी सेकेंडरी स्कूल्स खुलने शुरू हुए, हमारे नेशनल कॉलेजेस, ये कैसे हो पाया? इन स्वतंत्रता सेनानियों ने, इन फ्रीडम फाइटर्स ने इस समय में सभी लोगों से आह्वान किया कि अब एक नेशनल एजुकेशन कॉज के लिए आप सब कंट्रीब्यूट करें, फंड्स दें। तो फंड जुटाए गए और उसी फंड के माध्यम से नेशनल काउंसिल फॉर एजुकेशन ने स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ खोलने का काम किया। यहाँ पर भी देखिए कितनी प्लानिंग से काम हुआ है। और जो मेधावी छात्र थे, जो मेरिटोरियस बच्चे थे, उनको यहाँ से उठा करके जापान भेजा गया रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, जैसे कभी जापान ने बच्चे ब्रिटेन भेजे थे। तो कुल मिलाकर के एक दूरगामी नीति बनाई जा रही थी कि कैसे इंडिया इंडिपेंडेंस की ओर आगे बढ़े। कल्चरल डेवलपमेंट में ये एक इंपॉर्टेंट रोल बहुत इंपॉर्टेंट माना गया है।
इसके अलावा और क्या किया? वुमेन का पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट चल रहा है ना आपके सामने, Swadeshi boycott, the role of student women, women participation. देखिए जब वुमेन पार्टिसिपेशन का जिक्र करते हैं तो ये भारत का ऐसा माना जाता है कि पहला प्रोटेस्ट है जिस प्रोटेस्ट में जो अर्बन एजुकेटेड मिडिल क्लासेस हैं, जो फैमिलीज़ हैं, उनकी महिलाएँ सड़क पर आई हैं पहली बार। इसके कई कारण बताए जा सकते हैं। पहला कारण ये है कि अब आप लोगों में एक सेंस ऑफ प्राइड पैदा करना चाहते हैं, तो ऐसे में मान लीजिए कि आपकी बेटी है, पत्नी है, बहू है, माता है, कोई भी है, अगर वह आती हैं तो पहला ये माना गया कि दुकानें जो फॉरेन गुड्स बेचती हैं उनके बाहर पिकेटिंग के लिए महिलाओं को लगाया जाए एज़ कंपेयर टू पुरुष, क्योंकि दुकानदार भी अगर उन पर हाथ उठाएगा तो ख़तरा हो जाएगा, और अगर सरकार भी उन पर आ, इस तरह से कहर बरपाएगी तो मॉरल वैल्यू तो पूरी जाएगी। और महिलाओं पे हाथ अगर एक बार डला किसी का तो नेचुरली उनके जो पुरुष हैं किसी भी रूप में, चाहे भाई है, चाहे पिता है, चाहे बेटा है, वह फिर अपने आप ही राष्ट्रवादी हो जाएगा, क्योंकि फिर उसे भारत माँ की तरफ ले जाने की आवश्यकता तो बहुत बाद में पड़ेगी, वो पहले अपनी घर की महिला के रक्षण के लिए तो स्वतः ही आ जाएगा चल करके, तो फिर उसे खींचने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप आएगा। इस तरह से महिलाओं को बहुत ही आर्टिकुलेट मैनर में यूटिलाइज़ किया गया यहाँ पर, और प्रोटेस्ट में उन्होंने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया पिकेटिंग के मामले में मेनली। विदेशी कपड़ों को जलाने में उनका बहुत बड़ा रोल था। इसके बाद महिलाओं का योगदान कभी भारत में बंद नहीं हुआ। गांधी जी ने महिला शक्ति का जम करके प्रयोग किया, चाहे वो चरखे की बात हो, चाहे वो दांडी मार्च की बात हो, चाहे वो non cooperation movement, civil disobedience movement हो। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदौली सत्याग्रह के दौरान महिलाओं का बढ़ चढ़ करके इस्तेमाल लिया, उस समय में योगदान लिया। इस्तेमाल लिया शब्द थोड़ा बुरा लग सकता है, योगदान लिया, समझ आई ये बात, आप ध्यान रखना। तो योगदान लिया, और योगदान के तहत ये महिलाएँ थी जिन्होंने वल्लभ भाई पटेल को पहली बार सरदार कह के पुकारा बारदौली में, कहते सरदार आ गए, सरदार आ गए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आई बात समझ में? तो इस तरह से महिलाओं का इसके बाद योगदान बना ही रहा। ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस बन गया फिर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का। तो महिलाएँ आई, ये इसका पॉजिटिव है, क्योंकि जब एमसीक्यू आते हैं उसमें स्टेटमेंट ए बी हमें आ रही होती है तो हम दीवानगी में चले जाते हैं कि अब तो सारा ही क्वेश्चन आ गया। उसमें से स्टेटमेंट सी में थोड़ा ट्विस्ट कर देते हैं वो, फिर हम नाराज़ हो जाते हैं कि ये तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन स्टेटमेंट डी में फिर वो कुछ ऐसा डाल देते हैं जो है। तो अंतिम तक स्टेटमेंट अच्छे से पढ़नी है। तो उसमें स्टेटमेंट डी में अगर डाला हुआ है इसमें महिलाओं की सहभागिता थी तो थी। Statement D is also correct, option A B D is correct, C नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है।
अब बात मुस्लिम्स की और मासेस की आती है। देखिए, जब मुस्लिम्स का ज़िक्र आएगा इसमें, मुस्लिम को दो तरह से समझिए यहाँ पर। एक वह मुस्लिम है जो शहरी है शहरी है। अब शहरी गरीब है या शहरी अमीर है, ये अंतर नहीं पड़ता, पर शहरी है। एक मुस्लिम है जो ग्रामीण है। जो मुस्लिम ग्रामीण है वो खेती बाड़ी में लगा हुआ है। जो मुस्लिम शहरी हैं वो या तो बैरिस्टर होगा या फिर किसी तरह से कोई बिजनेसमैन होगा या लॉयर होगा। इस तरह के इसमें मुस्लिमों के नाम यूज़ किए गए हैं। हालाँकि ये जितने भी नाम मैं आपको इस तरह से बताता हूँ, इनको आप एक बार पढ़ें, समझें, देखें, लेकिन इस इस पर एम सी क्यू आया ऐसा नहीं है। जैसे अब्दुल रसूल का इसमें जिक्र किया गया, ये फेमस बैरिस्टर थे, बताना चाह रहे हैं कि बैरिस्टर लेवल के लोग। लियाकत हुसैन का नाम लिया गया, यहाँ पर लिखा है ये पॉपुलर एजिटेटर थे। गजनवी का नाम लिखा गया है, ये बिजनेसमैन थे। आई बात समझ में? अब ये लियाकत हुसैन को जब इन्होंने पॉपुलर एजिटेटर लिखा, ये मुझे थोड़ा बिपिन चंद्र से पूछना है कि ये वो एजिटेटर का क्या मतलब है? उनका कोई बिजनेस होगा, कोई काम धंधा भी होगा कि वो एजिटेटर ही थे? जब उनके बच्चे कहते होंगे पापा स्कूल जाना है फीस दो, तो वो क्या कहते होंगे, मैं एजिटेट करके आता हूँ। थोड़ा सोचने वाली बात है ना यहाँ पे कि बच्चे कहते होंगे कि पैसा चाहिए तो कहते होंगे ठीक है मैं बात करता हूँ, जल्दी कोई एजिटेशन किया जाए, फिर मैं वहाँ एज एजिटेटर जाऊँगा। एजिटेटर तो कोई भी हो सकता है ना भाई। पहले वाले का आपने बताया बैरिस्टर है, दूसरे वाले का बताया बिजनेसमैन, इस इनका लिख दिया एजिटेटर, मतलब एजिटेटर इनका पेशा है। समझो इस बात को ना, किताबों में थोड़ी गड़बड़ियाँ रह जाती हैं। तो बस ये बताया गया कि ये सब थे। एक शख्स का जिक्र आता है, ये बात याद रखना, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ये इनको अक्सर आप तभी चित्रों में देखेंगे और बुक के चित्र में भी दिख जाते हैं, आपको दिख ही जाते हैं। बड़े सौम्य सभ्य सा स्वभाव इनको दिखे, लेकिन एक बात याद रखिएगा, 1904-5 में इनकी एंट्री हुई है और ये रेवोल्यूशनरी टेररिस्ट फैक्शन से एंटर हुए हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, किताब कह रही है, मैं पढ़ करके बता देता हूँ। Maulana Abul Kalam Azad joined one of the revolutionary terrorist groups. आई बात समझ में? तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये तो वो हो गए जो शहरी स्तर पर हैं। शहरों में मिडिल क्लासेस, लोअर क्लासेस ने तो इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया, lower classes, middle classes, rich poor both. अब बात आती है ग्रामीण क्षेत्रों की। ग्रामीण क्षेत्र में लगभग बंगाल का जो किसान है ना, वो मुस्लिम ही है। और अंग्रेजों ने अपनी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को फॉलो करते हुए, कम्युनल टेंशन को प्रमोशन करते हुए, ये ये नियम पहले ही अपना लिया था कि उन्होंने अवध, उन्होंने दक्का के नवाब सलीमुल्लाह को चौदह लाख रुपया तो लोन दे रखा था।
और सलीमुल्लाह ने अपने साथ किसानों को जोड़ रखा था। तो किसान और सलीमुल्लाह, दक्का के नवाब का ये पूरा समर्थन, मतलब लगभग ईस्ट बंगाल का समर्थन ये अंग्रेजों के साथ था, तो ये पार्टिसिपेट नहीं हो पाए प्रोटेस्ट में। अब आपसे क्वेश्चन आता है कि जब हम इस प्रोटेस्ट की बात करते हैं तो ये मास प्रोटेस्ट था? नहीं। मास प्रोटेस्ट क्यों नहीं था? ये दो कारणों से मास प्रोटेस्ट नहीं था। सबसे पहली बात कि ये तो प्रोटेस्ट बंगाल तक सीमित था, बंगाल के बाहर उतना नहीं जा पाया। बंगाल में ये शहर तक सीमित था, ग्रामीण क्षेत्र तक नहीं जा पाया। ये हो गया ज्योग्राफिकली। अब आता है वर्ग के आधार पर, सेगमेंट के आधार पर। बंगाल में ये शहरों में लगभग अर्बन एजुकेटेड मिडिल क्लासेस तक सीमित था, जिसके बाद इसमें अगर कुछ लोग सिंपैथी के तौर पर और जुड़े हैं तो वो ट्रेडर एंड मर्सेंटाइल ग्रुप्स थे, कमर्शियल ग्रुप्स और दूसरे जमींदार। इसके अलावा अगर आप पूछें तो worker, industrial worker, labourer and peasant class इस प्रोटेस्ट से बाहर रही है। यानी कि स्वदेशी मूवमेंट का यही एक लूप होल भी रह गया कि ये मास मूवमेंट, ये पॉपुलर मूवमेंट में कन्वर्ट नहीं हो पाया क्योंकि मासेस को टच ही नहीं कर पाए जो कि पीजेंट्स थे। पीजेंट्स इससे अलग रह गए। आई बात समझ में? इस बात को आपको ध्यान में रखना है, एमसीक्यू में वगैरह आप फंस जाएंगे। लेबर के मामले में कुछ बातें हैं, इस पर एक लेक्चर अलग से रखना है, पर मैं आपको कुछ बता दूं। कुछ लोगों ने प्रयास किए कि कुछ लेबर यूनियंस को हम इंट्रोड्यूस कर पाएँ। बंगाल में भी प्रयास हुए, जैसे 1905 की बात है, बंगाल में बर्न कंपनी कलकत्ता के लगभग 247 क्लर्क ने जो एडवर्स वर्किंग कंडीशंस थी उस समय की, उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते।